जय हिंद, नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सबका cadets point defence academy के आपके अपने यूट्यूब चैनल में। प्यारे बच्चों, जैसा कि आप सबको पता है, इंडियन एयरफोर्स ज्वाइन करने के लिए आप वेरियस तरीके के एग्जामिनेशंस में पार्टिसिपेट करते हैं, जैसे air force X and Y group. वहीं अधिकारी बनने के लिए आप एनडीए का एग्जाम देते हैं, वहीं पर ऑफिसर बनने के लिए आप सीडीएस का एग्जामिनेशन देते हैं। ऐसे ही आपके साथ एक और अपॉर्चुनिटीज है जिसका नाम है afcat. जी हाँ, इसका फुल फॉर्म है air force common admission test, जिसके बारे में आज हम जानेंगे पूरा डिटेल्स। जी हाँ, eligibility conditions, age limit, vacancy और सिलेबस, साथ ही साथ सैलरी की भी बात करने वाला हूं कि आखिर आपको इसमें कितना वेतन मिलता है, कौन-कौन बच्चे afcat के एग्जाम में पार्टिसिपेट कर सकते हैं, क्या सिलेबस पूछा जाता है और कैसे आप इस एग्जामिनेशंस में पार्टिसिपेट कर सकते हैं और आराम से आप इस एग्जाम्स को क्वालिफाई भी कर सकते हैं। तो बने रहेंगे इस वीडियो में, हम जानेंगे पूरी डिटेल्स इसी वीडियो में। और अगर आप नए यूजर्स हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, शेयर जरूर करें, अपने दोस्तों तक पहुंचाएं। अगर ये वीडियो अच्छा लगता है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर करें। फिर मिलेंगे तो उसके पहले, लेकिन हम अभी यहाँ पर जानने वाले हैं पूरा डिटेल्स। तो नए वीडियो के लिए आप हमारे साथ प्रॉपर तरीके से बने रहेंगे वीडियोस में। तो प्यारे बच्चों, afcat यानी air force common admission test की बात कर रहा हूं, eligibility, age, vacancy and syllabus के बारे में। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इसके बारे में, आखिर afcat है क्या। तो सबसे पहले आप ये भी जान सकते हैं कि हमारे साथ जुड़ने के लिए आप हमारे Cadets Point Learning App को भी डाउनलोड कर सकते हैं, जो कि प्ले स्टोर में आपको जाकर मिलेगा, जहां पर डाउनलोड करने के बाद आपको यहां पर रेटिंग देना है और साथ ही साथ आपको इस ऐप में अपना ओटीपी फोन नंबर डालना और ओटीपी वेरीफाई करनी है। इतना करने के बाद आपको इस, इस ऐप को लॉगिन करने के लिए आपको एक ईमेल आईडी और एक पासवर्ड आपको फिल करना पड़ेगा और साथ ही साथ ये आपका ऐप ऐसे खुलकर सामने आ जाएगा और आपको जो भी कोर्सेज परचेज करने हैं आप उसको वहां से परचेज कर सकते हैं बेहद कम फीस में। अब मैं बात करने वाला हूं कि एयरफोर्स होता क्या है, एयर afcat होता क्या है। afcat का फुल फॉर्म होता है air force common admission test. यहां पर आप अधिकारी बनते हैं ग्राउंड ड्यूटी में, फ्लाइंग ब्रांच में, परमानेंट कमीशन और शॉर्ट सर्विस कमीशन दोनों होते हैं प्यारे बच्चों। तो अब मैं यहाँ पर बात करने वाला हूं कि जो परमानेंट कमीशन होता है वो क्या होता है और जो शॉर्ट सर्विस कमीशन होता है वो क्या होता है। तो afcat यानी air force common admission test exam is conducted by Indian air force twice in a year. साल में दो बार ये एग्जामिनेशंस कंडक्ट कराया जाता है, जो कि इंडियन एयरफोर्स ही इस एग्जाम को कंडक्ट कराती है प्यारे बच्चों। तो साथ ही साथ मैं आपको ये बताने वाला recruitment of the candidate in short service commission SSC in the flying branch and permanent commission PC. तो आपका यहाँ पर जो शॉर्ट सर्विस कमीशन है और परमानेंट कमीशन है फ्लाइंग ब्रांच में भी है आपका, ये देखें, और short service commission SSC in the ground duty यानी टेक्निकल और नॉन टेक्निकल ट्रेड का दिया है, technical and non technical branches है। Indian air force also recruit candidates for the grant of the PC permanent commission and SSC यानी short service commission for the NCC special entry scheme flying branch. तो फ्लाइंग ब्रांच में जाने के लिए आपका अगर एनसीसी स्पेशल एंट्री कैंडिडेट्स है तब भी आप इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हो, उनको भी मौका दिया जाता है। And for the meteorological entry it is one of the most coveted jobs in Indian Air Force and the a dream job for millions millions of aspirants across India. बहुत सारे बच्चे इस एग्जामिनेशंस में पार्टिसिपेट करते हैं और आज हमारे बहुत सारे युवा, बहुत सारे नवयुवक आज क्या कर रहे हैं, इस एग्जाम में पार्टिसिपेट कर रहे हैं और अपना कैरियर फ्लाइंग ब्रांच में बना रहे हैं। जैसा कि आप सबको विदित है कि प्रयागराज और भोपाल में इस बार 8 तारीख को इंडियन एयरफोर्स डे तो हर हर वर्ष मनाया जाता है, लेकिन इस बार कुछ बहुत अच्छे तरीके से सेलिब्रेट किया जा रहा है और वहां पर इंडियन एयरफोर्स के ऑफिसर्स अपना कर्तव्य दिखाएंगे। ये सब कर्तव्य में शामिल होने के लिए आपको इस जैसे एग्जामिनेशंस को क्वालिफाई करना होता है प्यारे बच्चों, ठीक है। तो अब मैं बताने वाला हूं कि आखिर आगे का प्रोसीजर क्या होगा। अगला इस इसको आप डाउनलोड करके इस ऐप के जरिए भी आप AFCAT की तैयारियां कर सकते हैं प्यारे बच्चों। अब हम इसके बारे में थोड़ा सा डिटेल जानेंगे कि आपको इसमें क्या-क्या होता है। कंडक्टिंग बॉडी जो इसका होता है प्यारे बच्चों, वो होता है आपका इंडियन एयरफोर्स। पीरियोडिसिटी क्या होता है आपका ट्वाइस ए ईयर, साल में दो बार इसके एग्जामिनेशन आते हैं, दो बार फॉर्म आता है। लेवल इसका होता है मेरे बच्चे नेशनल लेवल होता है और मोड ऑफ एप्लीकेशंस होते हैं आपके ऑनलाइन, ऑनलाइन एग्जामिनेशंस होता है प्यारे बच्चों। मोड ऑफ एग्जाम आपको ऑनलाइन कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होता है। Total number of question 100 question होते हैं टोटल, मतलब ऑनलाइन एग्जाम्स होता है और 100 क्वेश्चंस पूछे जाते हैं जो कि 300 मार्क्स के होते हैं मेरे प्यारे बच्चे, 300 नंबर के होते हैं। तीन स्टेज में इसके एग्जामिनेशंस कंडक्ट कराए जाते हैं, जहां पर तीन स्टेजेस में रिटन, एफएसबी और टीवी आपका होता है, <clears throat> मेडिकल्स आपके होते हैं, डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशंस होता है। तीन स्टेजेस में आपके ये एग्जामिनेशंस कंडक्ट कराए जाते हैं प्यारे बच्चे। चलिए आगे जब जानते हैं कि अगले स्टेज पर आते हैं प्यारे बच्चे, तो देखते हैं क्या है। AFCAT second 2023 notification application fees क्या लग रहा था उस समय, तो टोटल एप्लीकेशन फीस आपका इसमें फॉर्म भरने का ढाई सौ रुपए लगता है, जो कि आप ऑनलाइन इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं प्यारे बच्चों। और इस पेमेंट को आप डेबिट कार्ड या क्रेडिट कार्ड से भी पे कर सकते हैं। अब यहाँ पर देखते हैं फ्लाइंग ब्रांच की बात कर लेता हूं कि आखिर फ्लाइंग ब्रांच जो आप आ, जो आप जहाज उड़ाते हैं या फिर आ, इस, मतलब आपका फाइटर जेट्स होते हैं उसको आप उड़ाते हैं, तो उसमें जाने के लिए, फ्लाइंग ब्रांच में जाने के लिए आपको क्या एज होनी चाहिए। तो यहाँ पर जाने के लिए आपकी उम्र 20 साल से लेकर 24 साल तक होनी चाहिए प्यारे बच्चों। वहीं पर आपकी एज 1 जुलाई 2024 से आपका कैलकुलेट किया जाता है, बॉन्ड बिटवीन 2 जुलाई 2000 से लेकर 1 जुलाई 2004 तक अगर किसी का एज ग्रुप है तो वो इस फॉर्म को अप्लाई कर सकता है, ठीक है। साथ ही साथ the upper age limit for the candidate holding valid and the current commercial pilot licence, जिसके पास आपका कमर्शियल पायलट है, लाइसेंस है इशूड बाय द डीजीसीए, ये आपका जो कमर्शियल पायलट लाइसेंस होता है उसको डीजीसीए यानी इंडिया द्वारा इसको दिया जाता है। डीजीसीए कंपनी है जो कि आपको कमर्शियल पायलट लाइसेंस देती है, अगर ये इशूड किया गया है तो, तो फिर आप इसमें पार्टिसिपेट कर सकते हैं। टू वन जुलाई 2004 तक आपका उन्नीस से लेकर 1 जुलाई 2004 तक है, तब भी आप इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। साथ ही साथ अब मैं ग्राउंड ड्यूटी की बात कर रहा हूँ मेरे प्यारे बच्चे, तो ground duty technical and non technical में ब्रांचेस में 20 साल से लेकर 26 साल तक, देखिए 26 साल लिखा है, 26 साल तक 20 से लेकर 26 ईयर तक अगर आपकी एज है और 1 जुलाई 2024 से लेकर बॉर्न बिटवीन 2 जुलाई 1998 तक है, तब आप भी इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं मेरे बच्चे। चलिए अब आगे बढ़ते हैं तो अगले स्लाइड पर आते हैं। यहाँ पर देखते हैं ground duty technical trade branch. अब मैं ground duty technical trade branch की जब मैं बात करने वाला हूं तो अब आपको दिखाने वाला हूं कि यहाँ पर क्या है। अब आप यहाँ पर देखो बेटा, सब ब्रांचेस इसमें कई, एक तो ब्रांच आपका ग्राउंड ड्यूटी टेक्निकल ब्रांच हो गया मेरे प्यारे बच्चों, ये देखिए। अब उसके बाद यहाँ पर देखो इसमें सब ब्रांचेस भी होती हैं, एक है एरोनॉटिकल, इंजीनियर और मैकेनिकल, तीन ब्रांचेस आपकी यहाँ पर दिख रही हैं। साथ ही साथ इसमें जाने के लिए मिनिमम एजुकेशन क्वालिफिकेशन आपकी 50% marks in physics and mathematics at 10+2 level, बारहवीं में फिजिक्स और मैथमेटिक्स में आपका मिनिमम क्वालिफिकेशन परसेंटेज आपका 50% का होना चाहिए। साथ ही साथ and 4 year degree in graduation integrated course and the post graduation in the field of engineering and technology from the recognized university. Graduation है 4 साल का होना कंपलसरी है, और साथ ही साथ अगर आपने इंजीनियरिंग किया है तो भी बहुत अच्छी बात है। या फिर यहाँ पर लिखा है कि those who have cleared the examination of associate member of the institutions of engineering in India in the both and sections को आप अप्लाई कर सकते हैं। अब मैं एरोनॉटिकल इंजीनियरिंग की बात कर लेता हूं तो मिनिमम पासिंग मार्क्स यहाँ पर मैंने आपको बता ही दिया कि सिचुएशंस क्या है मेरे बच्चे। आगे जब बढ़ते हैं तो आगे जब देखते हैं ग्राउंड ड्यूटी नॉन टेक्निकल की जब बात आती है तो यहाँ पर दो ब्रांचेस और बढ़ जाते हैं, एक एडमिनिस्ट्रेशन का और एक वेपन सिस्टम ब्रांच का बढ़ जाता है। दो ब्रांचेस यहाँ पर आपके और बढ़ जा रहे हैं। यहाँ पर देखेंगे ग्रेजुएशन डिग्री या मिनिमम 60% मार्क्स, तो आपका ग्रेजुएशन होना चाहिए 60% अंकों के साथ बेटा। वहीं पर विद अ 3 ईयर डिग्री कोई course from the recognised university और should clear section A and B examination with the minimum 60% marks. Section A और बी अगर आपने किया है 60% अंकों के साथ तो आप पार्टिसिपेट कर सकते हैं, या फिर आपका टोटल ग्रेजुएशन में 60% मार्क्स से आपका किसी भी मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से 3 साल का कोर्स आपने किया है तो आप क्या कर सकते हैं, इस फॉर्म को एडमिनिस्ट्रेशन के तौर पर भर सकते हैं। वेपन सिस्टम ब्रांच की बात करता हूं तो must have clear 10+2 with the minimum 50% में मार्क्स फिजिक्स और मैथ में, must have graduation from the recognized university with the graduations with the minimum 3 years degree course. तो ये सारे डिप्लोमा कोर्सेज हैं, बीई बीटेक किया है तो भी आप अप्लाई कर सकते हैं 60% अंकों के साथ। अब बात कर लेते हैं इसके एजुकेशंस की, मतलब इसका क्वालिफिकेशंस की बात कर लेता हूं कि आखिर इसमें जाने के लिए आपकी योग्यता कितनी होनी चाहिए। तो एग्जाम्स आपका afcat है मेरे प्यारे बच्चे, afcat के एग्जामिनेशन से आपका यहाँ पर देखो, और साथ ही मैं बात करने वाला हूँ जनरल अवेयरनेस पूछता है, verbal ability in the English, numerical ability in reasoning and military aptitude test. तो ये सारे टॉप सब्जेक्ट्स आपके कितने घंटे में एग्जाम ड्यूरेशन होता है, 2 घंटे का आपका एग्जाम्स होता है।
यहीं पर 100 नंबर ऑफ क्वेश्चंस आपके 100 होते हैं। कितने होते हैं मेरे बच्चे? 100 क्वेश्चन होते हैं। वहीं पर मार्क्स आपका मैक्सिमम मार्क्स आपका 300 का होता है, 300 मार्क्स होता है। और ओवरऑल आपका देख रहे हो नंबर ऑफ क्वेश्चंस 100 होते हैं। तो ड्यूरेशन 2 घंटे का होता है। Subject general awareness, verbal English, numerical ability, reasoning and the military aptitude test से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, 100 क्वेश्चंस। अब AFCAT syllabus की जब हम बात करते हैं तो सिलेबस तो मैंने आपको बताया कि जनरल अवेयरनेस और इंग्लिश के सिलेबस की जब मैं बात करता हूं आपके सामने तो जनरल अवेयरनेस में आपका history, geography, sports, national, international organisation, art, culture, personal, ठीक है, personalities, environment, ecology and Indian polity, economy, basic science based on the knowledge, science and technology. तो इससे सारे क्वेश्चंस होते हैं। इंग्लिश में comprehension, detecting errors in sentence, sentence comprehension, feelings, तो ये सारे जो टॉपिक्स होते हैं ये सभी टॉपिक्स आपके afcat के सिलेबस होते हैं। जनरल अवेयरनेस और इंग्लिश के सिलेबस यहाँ पर मेंशन है। अब मैं न्यूमेरिकल एबिलिटी और रीजनिंग एबिलिटी, मिलिट्री एप्टीट्यूड की बात कर लेता हूँ। Decimal, fraction, time and work, average, ये आपका मैथमेटिक्स अर्थमेटिक वाला पोर्शन हो गया। एवरेज, प्रॉफिट एंड लॉस, ठीक है, ये सारे हो गए। उसके बाद आपका देखिए trains and the boats stream वाला भी क्वेश्चन आ जाता है, मतलब एक रेलगाड़ी इतने किलोमीटर प्रति घंटे की स्पीड से जा रही तो इतने किलोमीटर की दूरी कितने समय में तय करेगी, ठीक है, तो ये सारे क्वेश्चंस आ जाते हैं। वहीं पर देखें रीजनिंग एंड मिलिट्री एप्टीट्यूड की तो verbal and non verbal reasoning आता है, जो आप जानते हैं एसएसबी में भी पूछा जाता है स्क्रीनिंग टेस्ट में। जब आगे बढ़ते हैं बेटा तो आप देख सकते हैं, आप हमारे साथ जुड़ सकते हैं Cadets Point Defence Academy के हमारे ऑफिशियली यूट्यूब चैनल, वेबसाइट और साथ ही साथ Instagram पेज, टेलीग्राम चैनल और फेसबुक पे, Facebook Page के साथ सभी आप Cadets Point Defence Academy जब आप सर्च मारेंगे तो आपको सारी चीजें एज इट इज दिख जाएगी बेटा, ठीक है। अब आगे जब बढ़ते हैं बेटा तो कई सारे स्टेजेस होते हैं, सारे स्टेजेस का जिक्र हमने यहाँ पर किया हुआ है प्रॉपर तरीके से, स्टेज 2, स्टेज 1, ठीक है, ये आपका स्टेज सेकंड में आपका एसएसबी का दिया है, सारे टेस्ट दिए हुए हैं। हालांकि इसका मैंने एक अलग से वीडियो बना के रखा है अभी कुछ दिन पहले ही, तो आप उसको जाकर देख लीजिएगा, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक डाल दी जाएगी। अब हम बड़ी इंपॉर्टेंट बात करने वाले हैं हाइट की। आखिर इसमें जाने के लिए आपका हाइट क्या होना चाहिए मेरे प्यारे बच्चों? तो हाइट की जब मैं बात करता हूं तो मेल कैंडिडेट के लिए जो हाइट है वो एक सौ सत्तावन दशमलव पाँच सेंटीमीटर रखा गया है, ठीक है, और body weight should be in in proportions to, ठीक है, दिया हुआ है, और फीमेल कैंडिडेट के लिए 152 सेंटीमीटर्स दिया गया है। अब मैं थोड़ा सा आगे बढ़ूंगा और यहाँ पर देखूंगा कुछ चीजें और भी। तो अब यहाँ पर अगर ओरिजिनल तरीके से देखा जाए फॉर द मेल कैंडिडेट, वो आपका जो हाइट था वो अकॉर्डिंग टू एनडीए था, लेकिन यहाँ पर आप देखेंगे हाइट की बात करता हूं तो पर्टिकुलर्स देखिए आपका और डिटेल्स। हाइट आपका एक सौ बासठ दशमलव पाँच सेंटीमीटर होना चाहिए, वेट आपका होना चाहिए हाइट के हिसाब से माइनस हंड्रेड कर दीजिएगा तो कम से कम बासठ किलो मैक्सिमम होना चाहिए। और सिटिंग हाइट आपका, मतलब जब आप बैठेंगे तो उस समय आपका जो हाइट होना चाहिए वो आपका इक्यासी दशमलव पाँच से लेकर छियानवे सेंटीमीटर होना चाहिए। लेग लेंथ भी इसमें देखी जाती है कि आपके पैरों का लेग लेंथ कितना है। ऐसा ना हो कि आप फ्लाइट जेट पर जब बैठे, जेट पर जब बैठे तो पता चला आपका पैर बहुत लंबे और आप उड़ाने में असमर्थ हो जाएं, तो फिर ये रिजेक्शन का एक बहुत बड़ा कारण होता है, इसलिए सारी चीजें चेक की जाती है बेटा। तो लेग लेंथ की बात करूं तो निन्यानवे से लेकर 120 सेंटीमीटर तक आपका लेग लेंथ होता है। टाई लेंथ होता है आपका 96 सेंटीमीटर आपका टाई लेंथ होता है बेटा। अब आगे जब बढ़ते हैं, हाइट की बात करता हूं फॉर द फीमेल कैंडिडेट, तो सेम है आपका एक सौ बासठ दशमलव पाँच centimetre for the male and female both candidates के लिए। यहाँ पर सिटिंग हाइट भी आपका एकदम क्लियर है और लेग लेंथ भी क्लियर है और टाई लेंथ भी आपका क्लियर है। तो टाई लेंथ में थोड़ा सा कम दिया गया है आपका, टाई लेंथ में 64 सेंटीमीटर अगर आपका है तब भी चलेगा। बाकी मेल और फीमेल में हाइट और वेट सारी चीजें मैक्सिमम सिमिलर सी दी गई हैं, ठीक है। आगे जब बढ़ते हैं बेटा तो आपका एसएसबी के बारे में दिया गया है, यहाँ पर कुछ चीजें दी गई। Candidate must aim to achieve ability to run 1 miles 1.6 kilometre, एक 1600 मीटर की रेस आपको 10 मिनट में क्लियर करनी है। पैदल भी चलोगे तो कर ले जाओगे। 10 पुशअप से आपका एंड 3 चिनअप्स आपके रखे गए हैं। And candidate are also advise to keep themselves in the good physical and the conditions, मतलब आप ठीक ठाक होने चाहिए, हाइट वेट आपको सही होना चाहिए, सांस वास नहीं फूलना चाहिए, हाइड्रोसील्स पाइल्स आपके नहीं होनी चाहिए या अपेंडिक्स नहीं होनी चाहिए, तो स्टोन्स नहीं होने चाहिए, बहुत सारी चीजें आपको देखी जाती है। तो आप इंटरनल और एक्सटर्नल दोनों तरीके से साफ सुथरे होने चाहिए। दांत हो तो आपके 14 डेंटल पॉइंट आपके टीथ होने चाहिए, नोज आपका सही होना चाहिए, नाक में जो हड्डियां बढ़ जाती वो नहीं होना चाहिए, कान में आपके वैक्स नहीं होने चाहिए, आंखों की रोशनी सही होनी चाहिए, चश्मा लगा के या बिना चश्मा के यहाँ कोई सिस्टम नहीं, बिना चश्मा के ही सारा सिस्टम है यहाँ पर। तो चश्मा नहीं लगना चाहिए, किसी भी तरीके का कोई पावर नहीं होना चाहिए, क्योंकि आपकी आंखें सही होगी तो आप उतना अच्छा उड़ा भी पाएंगे, ठीक है, और देश की सुरक्षा भी अच्छे तरीके से कर पाएंगे। इसलिए खाते पीते रहिए प्रॉपर तरीके से। The candidates who have cleared all the stages will be selected for the Indian Air Force. The names on the qualified candidates will be displayed through a final merit list. Final merit list में आ जाएगा, मार्क्स सिक्योर्ड एग्जामिनेशंस हो जाएगा। आर्मी टैलेंट क्विज का एक पार्टिसिपेशन एग्जाम्स कंडक्ट कराया जा रहा है। आप इस एग्जामिनेशंस को online cadets point defence academy की वेबसाइट पर जाकर फिल कर सकते हैं। प्यारे बच्चों, आर्मी टैलेंट क्विज 2023 का 100% फ्री क्लासेस इसके जरिए आपको मिलेगी। और afcat की अब मैं Cutoff की बात कर लेता हूं, तो afcat फर्स्ट सेकंड का जो Cutoff गया वो 151 गया है। afcat फर्स्ट का जो Cutoff गया 155 गया है। afcat सेकंड 2022 का 157, 2022 फर्स्ट का 157, afcat फर्स्ट 2021 का 165 और सेकंड का 2020 का 155 और यहाँ पर देखें 2019 का 133, मतलब मैक्सिमम जो आज तक सबसे ज्यादा गया है वो गया है मेरे बच्चे afcat फर्स्ट 2021 का 165 मेरिट Cutoff गया है। फाइनल 2021 का afcat फर्स्ट, afcat फर्स्ट 2021 का सबसे ज्यादा हाईएस्ट गया है, 165 तक Cutoff गया है 300 मार्क्स में। आपको ये आपको क्लियर करना पड़ेगा बेटा, ठीक है। तो ये आपका फाइनल Cutoff रहा। फ्लाइंग ब्रांच की जो स्टार्टिंग सैलरी आपकी पे स्केल्स निकल के आ रही बेटा, आपके छप्पन हजार एक सौ से लेकर एक लाख दस हजार सात सौ तक है। वहीं जब आप 2 साल बाद आपका प्रमोशन होगा, आपका फ्लाइट लेफ्टिनेंट होंगे, तो आपकी सैलरी इकसठ हजार से लेकर एक लाख बीस हजार नौ सौ रुपए तक जाएगी। वहीं पर जब आप 6 साल में प्रमोशन लेकर स्क्वाड्रन लीडर बनेंगे तो उनहत्तर हजार चार सौ रुपए आपकी सैलरी होगी। वहीं पर आप जब 13 साल बाद आप प्रमोट होकर विंग कमांडर बनेंगे, wing commander is a parallel to lieutenant colonel in Indian army, एंड द विंग कमांडर की सैलरी होगी एक लाख सोलह हजार सात सौ से लेकर दो लाख आठ हजार सात सौ। वहीं जब आप बीस साल में आप ग्रुप कैप्टन होंगे, he is a parallel to full colonel in Indian army, ठीक है। ग्रुप कैप्टन की बात करें तो इनकी सैलरी एक लाख तीस हजार छह सौ से लेकर दो लाख पंद्रह हजार नौ सौ तक होती है। उसके बाद जब एग्जामिनेशन होगी और उसके बाद जब आपकी जगह सक्रिय हो जाएगी और आपका जब प्रमोशन होगा एयर कमांडर के लिए, he is a parallel to brigadier in Indian army and salary होगी आपकी एक लाख उनतालीस हजार छह सौ से लेकर दो लाख सत्रह हजार छह सौ तक। उसके बाद जब आपका प्रमोशन होगा आपका एयर वाइस मार्शल के लिए तो he is a parallel to major general, ठीक है। और इस इनका आपका जो होगा एयर वाइस मार्शल का जो होगा एक लाख चौवालीस हजार दो सौ से लेकर एक दो लाख अठारह हजार दो सौ। और एयर मार्शल आपके जो होते हैं ये तो होते हैं is a parallel to general, लेकिन यहाँ पर लेफ्टिनेंट जनरल वाला खेल नहीं है, तो ही इज अ एयर मार्शल की जो सैलरी होगी वो एक लाख बयासी हजार से दो सौ से लेकर दो लाख चौबीस हजार एक सौ रुपए तक आपकी सैलरी यहाँ पर फिक्स की गई है प्यारे बच्चों। तो ये आपका सैलरी स्कोर होगा जहां पर आप अपनी सैलरी भी देख पा रहे हैं। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें प्यारे बच्चों, और अगर वीडियो अच्छा लगता है, इन्फॉर्मेटिव लगता है, सही लगता है तो आप इस वीडियो को जरूर से जरूर शेयर करें। और अगर आप afcat की तैयारी करना चाहते हैं तो Cadets Point Defence Academy में तीन बजे से नया बैच स्टार्ट हुआ है AFCAT air force common admission test का, जहां पर हम आपको रिटन के साथ साथ एसएसबी और फिजिकल ट्रेनिंग भी देते हैं। तो आप हमारे साथ बने रहे यूं ही Cadets Point Defence Academy में। फिर मिलेंगे नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम, सत श्री अकाल।